Hello friends, welcome back to my channel. So today in this video we will learn about the venom apparatus in the snakes. So friends, अगर हम snakes की बात करते हैं तो सबको ही इंक्लूडेड मी सांपों से या snakes से बहुत डर लगता है, क्योंकि हमें क्या डर होता है कि जो snakes है वो हमें क्या करेंगे, काट लेंगे, एंड उनके काटने से या उनके बाइट से क्या होगा, उनका जो वेनम है या उनका जो पॉइजन है उनकी बॉडी का वो हमारे अंदर चला जाएगा, जिससे हम मर जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये जो वेनम है या उनके बॉडी में जो पॉइजन है वो आता कहाँ से? सबके माइंड में क्वेश्चन हमेशा उठता है कि ये जो वेनम है या ये जो पॉइजन है वो उन snakes में आया कहाँ से, या अगर उनके अंदर प्रेजेंट है सो, अ, उनका अपैरेटस या उनका स्ट्रक्चर कैसा है, उसमें क्या-क्या होता है ऐसा जिससे क्या होता है वेनम उनके, अ, बॉडी से सिक्रीट होता है जब वो बाइट करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। ओके, अब फ्रेंड्स snakes जो होते हैं वो हम क्या बोलते हैं, पॉइजनस स्नेक है या वेनमस स्नेक है। ये जो दो वर्ड्स हैं, एक तो है पॉइजन और एक है वेनम। इन दोनों का अगर आपको पूछे कोई कि वेनम और पॉइजन में क्या डिफरेंस है या क्या सिमिलैरिटीज है, इन दोनों का मतलब क्या है, सो इन दोनों का मीनिंग हम क्या बताते हैं, टॉक्सिक। ऐसी चीज़ें जिनको खाने से हम डेड हो जाएंगे, मर जाएंगे, उसी, उसी को ही हम वेनम कहते हैं, उसी को ही हम पॉइजन कहते हैं, जिसको हम हिंदी में जहर कहते हैं। जहर जो होता है उसको हम खाते ही क्या कर सकते, क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। सो यही होता है वेनम, पॉइजन। बट फ्रेंड्स, अगर हम वेनमस या पॉइजनस या इन दोनों की बात करें तो इन दोनों में भी डिफरेंस है, दोनों वर्ड्स अलग-अलग है। लाइक what is poisonous? कभी कोई आपको नॉर्मली एग्जाम में तो ऐसे क्वेश्चन ऑब्वियसली नहीं बनता कि पॉइजनस और वेनमस का बताओ, बट ये जस्ट एक जीके टाइप है कि आपसे कोई पूछता है कि वेनमस और वे-, अ, जो पॉइजनस ये दोनों एक जैसे वर्ड्स हैं, बट इन दोनों में कोई डिफरेंस है कि दोनों एक ही होते हैं? तो यस, इन दोनों में डिफरेंस है। पॉइजनस क्या होता है फ्रेंड्स कि जब भी हम ऐसा कुछ प्लांट खा लेते हैं या कोई भी प्लांट खाया हमने या कोई भी एनिमल को ईट किया और उसकी वजह से उसके किसी के पार्ट में या उसको खाने की वजह से, अ, टॉक्सिक रिएक्शन हो गई अपनी बॉडी में, जिसे फ्रेंड्स हम फूड पॉइजनिंग भी कहते हैं। कभी किसी खाने को, अ, कु-, कुछ भी खाने की वजह से टॉक्सिक रिएक्शन होने की वजह से, it means क्या फूड पॉइजनिंग क्या होता है, it means वो जो फूड था जो हमने खाया वो पॉइजन बन गया अंदर जाकर, हमारे बॉडी के अंदर जाके। क्यों? क्योंकि टॉक्सिक रिएक्शन की वजह से, क्योंकि जो प्लांट या एनिमल जो भी हमने ईट किया है उसमें प्रॉब्लम थी, वो क्या था, पहले से ही एलर्जिक था या फिर उसमें पहले से ही क्या था, वो टॉक्सिक अमाउंट प्रेजेंट था, जिससे अपने बॉडी में जाते ही वो क्या हो गया, टॉक्सिक रिएक्शन हो गई हमारी बॉडी में, जैसे कि एलर्जी हो सकती है, चॉकिंग हो सकती है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो सकती है, डेथ भी हो सकती है किसी इंसान की कुछ भी खाने की वजह से। सो, इस प्लांट या ऐसा जो एनिमल होगा उसको हम क्या कहते हैं, पॉइजनस कहते हैं। ये पॉइजनस प्लांट है, ये पॉइजनस एनिमल है। बट वेनमस की अगर बात करते हैं तो वेनमस वर्ड का मतलब होता है कि कोई भी एक एनिमल जिसमें स्पेशल टाइप के अपैरेटस या स्पेशल एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, एक बॉडी का पार्ट प्रेजेंट है, जिसमें से वो टॉक्सिक सब्सटेंस है जिसको हम टॉक्सिन कहते हैं या जिसे हम, अ, क्या कहते हैं, वेनम कहते हैं, वो रिलीज होता है। वो अपनी एनिमी को जब भी मारता है, जब भी किल करता है, जब भी वो जो snakes या कोई भी एनिमल जब भी अटैक करते हैं तो, अ, जो सामने वाले उनके जो एनिमी है उनके बॉडी में इंजेक्ट जो करते हैं उस टॉक्सिक सब्सटेंस को या उस टॉक्सिन को हम क्या कहते हैं, वेनम बोलते हैं। सो फ्रेंड्स, ये एक जनरल, अ, क्या है डिफरेंस है पॉइजनस और वेनमस में। Okay, so all the venomous snakes have venom apparatus in their heads which is not found in non-venomous snakes. अब फ्रेंड्स, हम snakes की अगर बात करते हैं तो हमको हमेशा कैसा लगता है कि सारे सांप ही कैसे हैं, जहरीले हैं, हम उनके पास नहीं जाते। बट फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता, सारे snakes कभी भी जहरीले या वेनमस नहीं होते हैं। कुछ ही फ्रेंड, अ, कुछ ही snakes ऐसे हैं जो क्या है, venom apparatus जिनमें प्रेजेंट होता है उनके हेड में, जो वेनमस होते हैं, जहरीले होते हैं। बाकी बहुत सारे ऐसे snakes होते हैं जो नॉन वेनमस होते हैं, जिनमें venom apparatus ही, अ, क्या होता है, अ, प्रेजेंट नहीं होता है, जिसकी वजह से अगर वो स्नेक हमें काट भी ले तो क्या होगा, हमारे बॉडी से थोड़ा सा ब्लड निकलेगा और, अ, क्या होगा, कोई, अम, it means कुछ भी फर्क नहीं पड़ना है हमारी बॉडी में, हम, हम डेथ नहीं हो जाएगी हमारी, क्योंकि कोई भी वेनम, कोई भी टॉक्सिन जो है वो हमारी बॉडी में गया ही नहीं है। ओके, सो अगर हम अब हम बात कर रहे हैं वेनमस snakes की या venom apparatus की, जो हमें इस वीडियो में पढ़ना है। सो venom apparatus में क्या क्या आता है, एक तो pair of venom glands, venom glands present होती है इनमें, जिनमें से वेनम भरा हुआ रहता है, फिल्ड रहता है, जो वेनम, अ, जहां से रिलीज होता है। Then venom ducts present होंगी, जिन डक्ट्स के या जिन ट्यूब्स के थ्रू वेनम बाहर आएगा। और फैंग्स होते हैं। सो फैंग्स क्या होता है फ्रेंड्स, अपने snakes के चारों तरफ, अ, जो माउथ होता है उसके, अ, चारों तरफ नहीं, सॉरी, जो माउथ है उसके आगे टू, अ, जो दो हैं वो एकदम शार्प टिथ कैनाइंस बाहर निकले हुए देखे होते हैं। वो जो शार्प टीथ होते हैं जो बाहर निकले हुए रहते हैं, जो वो, अ, जिनके थ्रू क्या होता है, जो वेनम है वो बॉडी के अंदर इंजेक्ट होता है, उसे हम फैंग्स बोलते हैं। और कुछ मसल्स होती हैं जो इनसे, अ, क्या होती है, अ, एसोसिएटेड रहती है। सो फर्स्ट आती है वेनम ग्लैंड्स। अब वेनम ग्लैंड्स कहाँ होती है?
जो अपर जॉ होता है snakes का और आईज के नीचे और अपर जॉ के साइड में वहाँ पर वेनम वेनम ग्लैंड्स क्या होती है, सिचुएटेड होती है या लोकेटेड होती है। और ये एक तरह की क्या है, मॉडिफाइड सुपीरियर लेबियल या पैरोटिड ग्लैंड्स है। इट मीन्स फ्रेंड्स ये एक तरह की मॉडिफाइड सलाइवरी ग्लैंड्स है, एक तरह का इनका सलाइवा ही है। सलाइवरी ग्लैंड्स है जो स्वेलो करने में, इट मीन्स जो खाना है, फूड है, उसको निगलने में, स्वेलोइंग मीन्स निगलना, देन च्यूइंग में, एंड देन अपनी खुद की डिफेंस, एज ए डिफेंस तो uh, है ही कि snakes को अगर हमें कभी भी फ्रेंड्स कोई भी एनिमल हम पर अटैक नहीं करता है जब तक हम उसे छेड़ते नहीं है, टीज नहीं करते, तो स्नेक अपने ऑब्वियसली डिफेंस के लिए तो इसका यूज करता ही है। तो ये एक तरह के लिए क्या है, ये एक तरह से पैरोटिड ग्लैंड्स या एक तरह की सलाइवरी ग्लैंड्स है, modified salivary glands. Okay, then next है small and oval sea snakes. अब ये जो सलाइवरी ग्लैंड्स होती है वो सी snakes जो होते हैं उनके अंदर कैसी होती है, स्मॉल और ओवल शेप्ड होती है, और जो लार्ज और ट्यूब्यूलर जो होती है वो किसमें होती है, वाइपर्स में होती है। इनका पूरा नाम है पिट वाइपर्स, ये snakes के टाइप्स है। देन जो वेनम ग्लैंड्स होती है फ्रेंड्स वो कैसी होती है, अ, वो जो, अ, इट मीन्स हेल्ड होती है उसके जो दोनों तरफ वो जिस पोजीशन पे है, इट मीन्स जो अपर जो है उसके पास में उसकी उ-, साइड में, सो वो किधर होती है, वो लिगामेंट्स के बीच में हेल्ड होती है। इट मीन्स उसके साइड में लिगामेंट्स होते हैं जो उन वेनम ग्लैंड्स को क्या करते हैं, अ, पोजीशन में होल्ड करके रखते हैं उस जगह पे, जिसमें जो एंटीरियर लिगामेंट होता है, इट मीन्स जो उसके आगे प्रेजेंट होगा वो क्या करता है, जो एंटीरियर एंड होता है ग्लैंड का, आगे वाला जो पार्ट होता है, एंटीरियर मीन्स आगे, पोस्टीरियर मीन्स पीछे, सो जो एंटीरियर एंड होगा ग्लैंड का उसको मैक्सिला से कनेक्ट करता है या अटैच करता है, और जो पोस्टीरियर लिगामेंट होता है वो क्या करता है, जो ग्लैंड होती है वेनम ग्लैंड्स उनको क्वाड्रेट से अटैच करता है, कनेक्ट करता है। ओके, देन जो ईच ग्लैंड, दोनों ही दो ग्लैंड्स प्रेजेंट होंगी, पेयर ऑफ ग्लैंड हमने पढ़ा, तो हर एक ग्लैंड जो है उसके चारों तरफ एक फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होता है। क्या होता है, फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होता है दोनों ग्लैंड्स के चारों तरफ, और एक fan shaped constrictor muscles present होती है। कंस्ट्रिक्टर मसल्स होती है जो उनके चारों तरफ के फैन शेप्ड एक पंखा हो उस शेप में कंस्ट्रिक्टर मसल्स प्रेजेंट होती है, जिनको हम टेम्पोरल मसल्स भी बोलते हैं या मसेटर मसल्स भी कहते हैं। देन मोस्टली फ्रेंड्स आप टेम्पोरल वर्ड सुनोगे, सो टेम्पोरल वर्ड्स याद रखना, वर्ड मैसेटर बहुत कम यूज होता है और ऑब्वियसली नहीं ही होता है, टेम्पोरल वर्ड ही हम यूज करते हैं, टेम्पोरल मसल्स। देन इसकी जो स्ट्रेचिंग होती है, it's stretching during biting squeezes venom from gland into its duct. अब यही जो मसल्स होती है फ्रेंड्स, जब ये स्ट्रेच करती है उस टाइम पे क्या होता है, जो वेनम जो ग्लैंड्स होती है वो स्क्वीज हो जाती है और उनमें से क्या होता है, जो वेनम होता है वो, अ, डक्ट के अंदर पास आउट हो जाता है। ओके, देन सेकंड जो आता है वो आती है वेनम डक्ट्स। अब वेनम डक्ट्स क्या होती है, ये एक तरह की ट्यूब्स होती है, नैरो ट्यूब्स होती है जो आगे से एंटीरियरली वेनम ग्लैंड्स के आगे से क्या होती है, अ, रिलीज हो रही होती है, अ, आगे से अराइज होती है। इट मीन्स जो वेनम ग्लैंड्स है उनके आगे प्रेजेंट होती है वेनम डक्ट्स, जो क्या करती है एट, अ, To the base of a venom fang to enter its groove और कैनाल। जो ट्यूब्स के थ्रू जो वेनम फैंग्स हैं, इट मीन्स जो फैंग्स है जहाँ से, अ, जो क्या करते हैं, जो किल करने में जो उनके जो आगे के जो दो टिथ होते हैं वो उन्हें हम फैंग्स बोलते हैं, तो उन फैंग्स तक कनेक्टेड होती है। इट मीन्स वो ऐसी ट्यूब्स या ऐसी डक्ट्स होती है जो वेनम ग्लैंड से वेनम फैंग्स तक, अ, क्या करती है, वेनम को लाने का काम करती है। देन थर्ड आ गए फैंग्स। तो फैंग्स क्या होते हैं, एक तरह के स्पेशलाइज्ड टीथ है जो कहाँ अटैच्ड होते हैं, मैक्सिलरी बोन्स, मैक्सिला से अटैच्ड होते हैं। They serve as hypodermic needles. So friends hypodermic needles क्या होती है, जो इंजेक्शन होता है, सो इंजेक्शन, सॉरी इंजेक्शन हम नॉर्मली बोल देते हैं, डॉक्टर हमें इंजेक्शन नहीं लगाता है, हमें फ्रेंड्स सिरिंज से जो अंदर जो दवाई उन्होंने मेडिसिन है उसको इंजेक्ट करता है, उसे हम प्रोसेस को इंजेक्शन कहते हैं। बट हम नॉर्मली क्या कहते हैं, डॉक्टर ने आज हमें इंजेक्शन लगाया, इंजेक्शन नहीं लगाते, सिरिंज होती है। और सिरिंज क्या होती है, जो पीछे की जो प्लास्टिक वाला जो पार्ट होता है उसे सिरिंज बोलते हैं, और आगे की जो नीडल होती है वो होती है हाइपोडर्मिक नीडल, जो इंजेक्ट करने के लिए कोई भी, अ, जो, अ, सब्सटेंस है उसको इंजेक्ट करने के लिए बॉडी में काम आती है। सो ये भी एक तरह से हाइपोडर्मिक नीडल्स ही होती है जो क्या इंजेक्ट करती है, जो वेनम इंजेक्ट करती है into the body of victim. शिकार जो है उनका उनकी बॉडी में, अ, वेनम इंजेक्ट करने का काम करती है। फिर ये जो फैंग्स होते हैं वो कैसे होते हैं, लॉन्ग होते हैं और एकदम शार्पली पॉइंटेड होते हैं और हुक लाइक स्ट्रक्चर होता है इनका, और एक्सट्रीमली हार्ड होते हैं, इजीली टूट जाए ऐसे नहीं होते, और कैल्सिफाइड होते हैं। It means friends, uh, calcium carbonate, calcium के फॉर्म्स के, uh, का स्ट्रक्चर होता है इनका, उनसे बने हुए होते हैं, और एक तरह से with a superficial enamel layer. So enamel friends, uh, क्या है, हमारी पूरी बॉडी का क्या होता है, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट होता है, स्ट्रॉन्गेस्ट सब्सटेंस जो अपने हमारी पूरी बॉडी का है वो क्या है, इनेमल है। तो इनके भी चारों तरफ सुपरफिशियल इनेमल की लेयर होती है इनके टीथ के चारों तरफ। बट फिर भी फ्रेंड्स कभी कभार ऐसा होता है ह्यूमन के, अ, क्या करने से, अटैक करने से या कुछ भी, जब फैंग्स क्या हो जाते हैं, लॉस्ट हो जाते हैं या फैंग्स ब्रेक हो जाते हैं, टूट जाते हैं, तो इनमें वो भी चीज़ होती है, एक, अ, रीजनरेशन प्रोसेस भी होती है कि इनके बॉडी में इनके जो ओरिजिनल जो फैंग्स है उनके पीछे ही रिजर्व्ड फैंग्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो जब असली जो आगे वाले फैंग्स टूट गए, लॉस्ट हो गए, सो क्या होगा, दूसरे फैंग्स जो पीछे वाले जो रिजर्व्ड फैंग्स थे वो रीजनरेट हो जाएँगे और आगे आ जाएँगे। अब इन फैंग्स के ही स्ट्रक्चर और पोजीशन के बेस पर वेनमस snakes जो हैं उनको हमने थ्री टाइप्स में डिवाइड किया है, जिसमें फर्स्ट आते हैं सोलेनोग्लाइफस और ग्लाइफस। सोलेनोग्लाइफस जो snakes होते हैं, जो फैंग्स होते हैं, ओके, सो वो कैसे होते हैं, a large functional fang occur in the front of each maxilla. जो हर एक मैक्सिला, दो मैक्सिला होते हैं फ्रेंड्स, मैंने Reptilia, हमने इसके पहले जो Reptilia का क्लासिफिकेशन पढ़ा था एंड Reptilia का जब हमने जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े थे तब मैक्सिला, प्री मैक्सिला, मैंडिबल, ये सारे वर्ड्स हमने उस टाइम पे मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इन सबके लिंक्स डाल रखी है।
इन वीडियोस से पहले आपको जिन वीडियोस को देखना ज़रूरी है या जिन टॉपिक्स का आपके माइंड में क्लियर होने चाहिए, उन सारे ही टॉपिक्स की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है। सो प्लीज़ आप पहले उन टॉपिक्स को क्लियर क्लियर कीजिए, उसके बाद ये टॉपिक पढ़ना ओके सो आप इजीली आपके लिए इजीली अंडरस्टैंडेबल हो जाएगा ओके सो जो मैग्जिला जो होता है मैग्जिला के फ्रंट में ही दो लार्ज फंक्शनल फैंग्स प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, ऐसे टाइप के जो snakes होते हैं उन्हें हम सोलेनोग्लाइफस कहते हैं। देन इनके जो बेस होते हैं its base is covered on all sides by a sheath containing a few reserve और डेवलपिंग फैंग्स और इनके जो बेस पर इट मीन्स जो लार्ज फंक्शनल फैंग्स है जो आगे की तरफ, उनके ही पीछे वाले चारों तरफ ऑल साइड्स उनके ही पीछे बेस पर क्या होंगे, दूसरे रिजर्व्ड और डेवलपिंग फैंग्स प्रेजेंट होते हैं। फिर ये जितने भी फैंग्स होते हैं वो कैसे होते हैं, मूवेबल होते हैं और turn inside to lie close to the roof of mouth when it is close. So friends next video में हम बाइटिंग मैकेनिज्म पढ़ेंगे। इट मीन्स जब भी अटैक करता है स्नेक तो उसके जो फैंग्स होते हैं वो कैसे बाहर आते हैं और कैसे इंजेक्ट करते हैं वेनम किसी भी विक्टिम में। सो, ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, जिसमें हमें देखना है कि फ्रेंड्स जैसे कि कोबरा snakes भी अलग अलग टाइप्स के होते हैं। जो कोबरा होता है उसके फैंग्स थोड़े छोटे होते हैं और परमानेंटली बाहर ही निकले हुए रहेंगे। बट एक ऐसे एग्जाम्पल्स हैं लाइक क्रेट्स, क्रेट्स होते हैं, वाइपर्स होते हैं। इट मीन्स जो क्रेट्स जो होते हैं ना फ्रेंड्स, वो ऐसे snakes होते हैं जिनके जो फैंग्स है वो इतने बड़े हैं कि जब वो माउथ ओपन करते हैं तब तो वो इस टाइप से वर्टिकल रहते हैं, और जब वो माउथ क्लोज करते हैं तब वो पूरे जो फैंग्स है वो इस तरह से उनके माउथ के अंदर चले जाते हैं। तो इट मीन्स ये इनका माउथ है और वो पूरी तरह अंदर चले गए। सो जो फैंग्स होते हैं वो कैसे होते हैं, सोलेनोग्लाइफस में मूवेबल होते हैं और ये पूरी तरह अंदर चले जाते हैं माउथ के रूफ पे। ये माउथ की रूफ है, ऊपर साइड ऊपर वाला सरफेस, और ये पूरी तरह अंदर चले जाते हैं जब माउथ क्लोज रहता है। Then a hollow venom canal lined with enamel runs through the fang opening at the tip. अब एक होलो वेनम कैनाल होती है जिसमें से वेनम पास आउट होगा, जो क्या करते हैं इनेमल के अंदर ही होती है, जो फैंग्स के थ्रू, फैंग्स के बीच में से, फैंग्स के अंदर से वो कैनाल जा रही है और कहाँ ओपन होती है, लाइक ये है, ये टिथ है, ये क्या है, फैंग है। सो इसके टिप पर इस जगह पे क्या होगी, ओपनिंग होगी, जहां से क्या होगा, जैसे ही जो फैंग्स किसी भी विक्टिम के बॉडी के अंदर जाएंगे तो उसके अंदर उस ओपनिंग से जो क्या होगा, जो वेनम होगा वो उसके अंदर इंजेक्ट हो जाएगा, बॉडी के अंदर चला जाएगा। अब इसके एग्जाम्पल से एक तो vipers, vipers friends pit vipers जो होते हैं, एंड रेटल snakes. तो रेटल snakes को हम क्रेट्स भी बोलते हैं, ओके। ये एग्जाम्पल्स है सोलेनोग्लाइफस snakes की। देन नेक्स्ट है प्रोटेरोग्लाइफस। प्रोटेरोग्लाइफस जो फैंग्स होते हैं वो कैसे होते हैं, तो ये जो फैंग्स होते हैं वो स्मॉल होते हैं और मैक्सिला के फ्रंट में ही होते हैं और परमानेंटली इरेक्ट होते हैं, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स। कोबरास, सॉरी क्रेट्स अलग होते हैं फ्रेंड्स, रेटल snakes अलग होते हैं। रेटल snakes जो होते हैं उनमें वैसा होता है, क्रेट्स जो हैं उनमें क्या होता है, जो प्रोटेरोग्लाइफस है उनमें भी यही होता है।
जो क्रेट्स है उनमें भी प्रोटेरोग्लाइफस जो फैंग्स है वही प्रेजेंट होते हैं। रैटल स्नेक अलग है एंड then vipers जिन्हें हम पिट वाइपर्स भी बोलते हैं वो अलग होते हैं, जिनमें सोलेनोग्लाइफस फैंग्स प्रेजेंट होते हैं। ओके, सो जो क्रेट्स हैं, कोबरास हैं या कोरल snakes होते हैं या सी snakes होते हैं, उन सब में क्या होते हैं, फैंग्स जो होते हैं वो छोटे होते हैं और परमानेंटली इरेक्ट होते हैं। फिर हर एक जो फैंग है is grooved all along its anterior face, और ये जो हर एक फैंग, it means जितने भी फैंग्स होते हैं वो क्या करते हैं, उसमें कैनाल बाहर आ रही होती है, ग्रूविंग होती है उनमें। किसके इधर जो एंटीरियर फेस है, it means हर एक फैंग का जो आगे वाला जो पार्ट है, आगे वाला जो हिस्सा है, वहाँ से क्या होता है, वेनम बाहर आता है। It means grooving means जो ट्यूब्स है, वेनम डक्ट्स है, वो वहीं से बाहर आती है। तो इसके एग्जाम्पल्स है कोबरास, क्रेट्स, कोरल snakes और सी snakes. Then third है फ्रेंड्स ऑपिस्थोग्लाइफस। अब ऑपिस्थो-, ऑपिस्थोग्लाइफस जो फैंग्स होते हैं वो कैसे होते हैं, वो स्मॉल होते हैं और मैक्सिले के पीछे प्रेजेंट होते हैं और इनमें भी ग्रूविंग होती है, it means tubes present होते हैं अलॉन्ग इट्स पोस्टीरियर बॉर्डर। ये मैक्सिले के पीछे, it means इनमें जो, अ, वेनम डक्ट्स होंगी वो किधर होंगी, पोस्टीरियर बॉर्डर्स में होती है। It means पीछे साइड होती है, पोस्टीरियर साइड होता है, बैक साइड पे प्रेजेंट होती है। और इनके जो एग्जाम्पल्स है वो कुछ वेनमस snakes होते हैं जिनमें इस टाइप के ऑपिस्थोग्लाइफस फैंग्स प्रेजेंट होते हैं, और वो भी कौन से फैमिली के, कॉल्यूब्रीडे। कॉल्यूब्रीडे जो फैमिली है उसके जो वेनमस snakes होते हैं उनमें इस टाइप का ऑपिस्थोग्लाइफस फैंग्स प्रेजेंट होते हैं। अब एक अलग टर्म है, लाइक हमने जो थ्री जो मेन स्ट्रक्चर और फंक्शन के अकॉर्डिंग तो हमने देख लिया। ओके, जो थ्री थे वो कौन कौन से थे, सोलेनोग्लाइफस, प्रोटेरोग्लाइफस और ऑपिस्थोग्लाइफस फैंग्स। अब एक फ्रेंड्स होता है अग्लाइफस। अब अग्लाइफस क्या होता है, तो ये अनमॉडिफाइड टीथ होते हैं जिनको हम नॉन फैंग्स भी बोलते हैं, और ये अग्लाइफस जो फैंग्स है वो सारे ही snakes में प्रेजेंट होते हैं। ये ऐसे टीथ होते हैं जो क्या करते हैं, ग्रिपिंग करते हैं एक तरह से, लाइक जो आगे वाले जो दो, अ, फैंग्स हैं वो तो क्या करेंगे, वो तो सिर्फ, अ, वेनम इंजेक्ट करने के लिए हैं फ्रेंड्स। आप, अ, ऑब्वियसली बहुत सारे बच्चों को डिस्कवरी चैनल जो है उस पर देखने में बहुत अच्छा लगता है, that is man versus wild, and मैं I don't, uh, want to tell about the serials, but ऐसे बहुत सारे शोज आते हैं जिनमें क्या होता है कि, अ, इस टाइप का जो वाइल्ड लाइफ और क्रीचर्स के बारे में बताते हैं। सो उनमें फ्रेंड्स snakes के बारे में पता होगा तो आपको जो वो लोग होते हैं वो सीधे जो क्या करते हैं, जब snakes को पकड़ते हैं, कैच करते हैं, तो वो उनकी गर्दन, नेक वाले पार्ट पे पकड़ते हैं, जिससे क्या होता है वो उनके फैंग्स हैं वो चाहे वेनमस हो या नॉन वेनमस हो, वो अपने डंक जो हैं या फैंग्स हैं वो किसी को भी अटैक नहीं कर सके उन फैंग से, जिससे वो क्या करते हैं सीधे नेक पर पकड़ते हैं। सो क्या होता है जो अग्लाइफस जो होते हैं वो क्या होता है, जो आगे के जो फैंग्स है वो तो सिर्फ विक्टिम पर क्या है बॉडी में केवल वेनम इंजेक्ट करने के लिए, बाकी जो दूसरे जो टीथ होते हैं अग्लाइफस टीथ जो फैंग्स हैं जिनको नॉन फैंग्स भी बोलते हैं, वो क्या करते हैं प्रे की ग्रिपिंग के लिए होते हैं। It means जो भी जिनको उन्होंने, अ, विक्टिम बनाया उसको चलो वेनम से वो तो कर दिया, बट बाकी उसको खाने के लिए या उसके लिए वो क्या करेंगे, ग्रिपिंग करते उसको अंदर उतारने के लिए भी तो कुछ टीथ की ज़रूरत है। लाइक like हम भी जो खाते हैं, कुछ भी जब भी हम ईटिंग करते हैं तो च्यू करते हैं तो हमको अगर हमारे भी फ्रेंड्स केवल दो ही दांत होते तो हम खा लेते। हम आगे से कट कर सकते हैं बट च्यू नहीं कर सकते, चबा नहीं सकते उसको। क्रश कैसे करेंगे खाने को? तो ग्रिपिंग के लिए उस प्रे को, शिकार को ग्रिप करने के लिए जो अग्लाइफस टीथ प्रेजेंट होते हैं स्वेलोइंग के टाइम पे, इनको निगलना होता है, निगलने के टाइम पे। और इसका एग्जांपल से एक तो पाइथन और बोआ। पाइथन मीन्स फ्रेंड्स जो अजगर जो होते हैं उनमें इस टाइप के अग्लाइफस जो अनमॉडिफाइड टीथ होते हैं वो सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। क्यों? क्योंकि ये नॉन वेनमस snakes है। अजगर कभी भी जहरीला नहीं होता है, वो सीधे अटैक करता है एंड क्या करता है, निगल लेता है। ओके, और ये एक स्ट्रक्चर है फ्रेंड्स फैंग का, जिसमें ये है intake upper aperture. It means ये ऊपर का पार्ट है जहाँ से क्या होगा, जो डक्ट है वो डक्ट इसके अंदर सीधे आ रही है। ये पल्प कैविटी है। आपने भी ऑब्वियसली जो ह्यूमन टीथ का तो डायग्राम सबने ही देखा होगा, सबसे बाहर इनेमल होता है, then अंदर जो सेकंड पार्ट होता है डेंटाइन होता है, snakes में भी ये रहा डेंटाइन प्रेजेंट है। Then क्या होती है, नीचे सबसे नीचे पल्प होता है और पल्प के नीचे क्या होती है, ब्लड वेसल्स होती है, रूट जिसको हम कहते हैं। सो ये है वेनम कैनाल। सो इनमें भी सेम ऐसे ही पल्प कैविटी प्रेजेंट है एंड ये है डिस्चार्ज एपर्चर। It means ये जो वेनम कैनाल है उसमें से क्या होगा, इस जगह से वेनम रिलीज होगा। ओके, अब एट लास्ट हम एक डायग्राम देख लेते हैं फ्रेंड्स। ये होता है डायग्राम ऑफ द स्नेक, या हम कह सकते हैं venom aperture of the snake. Like this is the diagram. ये है अपर जॉइन का, ये अपर जॉ और इसमें से जो बड़े बड़े जो ये फैंग्स बाहर आ रहे हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, जो टिथ बाहर आ रहे हैं उनको हम कहते हैं फैंग्स। और इनके पीछे दो छोटे छोटे जो दिख रहे हैं हमको टीथ, वो क्या है, वो है रिजर्व्ड फैंग्स है। It means अगर ये दोनों ब्रेक हो गए गलती से तो भी ये दोनों बाहर आ जाएंगे। Then these are mucous membranes जो परमानेंट म्यूकस रिलीज करती है। And this is bifid tongue. Bifid means इस टाइप की दो uh, मुंह वाली जो क्या होती है, इनकी टंग होती है। Then this is gullet. Gullet क्या होता है फ्रेंड्स, ईसोफेगस, जिसे फ्रेंड्स हमारे ईसोफेगस होती है वैसे सेम गलेट होती है जो क्या कर रही है, जो फूड है जो भी खाएंगे उसको कहाँ ले जाएगी, स्टमक में ले जाएगी। Then this is gullet, this is lower jaw, ये लोअर जो प्रेजेंट है, और ये है ग्लॉटिस। ये क्या है, ग्लॉटिस। तो फ्रेंड्स ग्लॉटिस क्या होती है, ये एक तरह से ये ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कहाँ पर प्रेजेंट होता है, जो लाइक जैसे फूड पाइप होती है वैसे ही हमारी रेस्पिरेशन की भी एयर पाइप भी होती है। सो ये एयर पाइप पर प्रेजेंट होती है, उसको ऑन करने का, it means open करने का, और जो एयर का पैसेज जो है उसमें वहां पर ये प्रेजेंट होती है, उसको ऑन ऑफ करने का। ओके, then कंस्ट्रिक्टर मसल्स, हमने देखी थी कॉन्स्ट्रिक्टर मसल्स प्रेजेंट होती है जिनके पास में क्या होता है, जो क्या फॉर्म करती है, टेम्पोरल मसल्स, वो सब हमने देखा था, ये कॉन्स्ट्रिक्टर मसल्स है। Then next is venom duct. ये जो है ये this is venom duct, और वेनम डक्ट से ही क्या होगा, वेनम जो जो वेनम ग्लैंड से निकल रही है, ये वेनम ग्लैंड है और यहाँ से वेनम, ये वेनम डक्ट है जो कहाँ पर मिल रही है, फैंग्स में जा रही है सीधे। Then this is eye, then ये है loreal pit. So friends loreal pit क्या होता है, ये नोज के ठीक पास में और आईज के नीचे प्रेजेंट होता है। लॉरियल पिट आगे प्रेजेंट होता है आई के। सो ये एक तरह का अंदर का इनका जो इनर बॉडी टेम्परेचर है उसको मेंटेन करता है। And this is nostril. So friends ये एक स्ट्रक्चर है, this is the venom apparatus of snakes. So here we have finished our topic venom apparatus of snakes. So friends, if you find any doubt related to this topic, then you can ask me in the comment box.